अगर आपके वीडियो पे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, आपका चैनल ग्रो नहीं हो रहा और आपको लग रहा है कि आपका channel dead हो चुका है, तो डेड होता क्यों है इसके बारे में हम बात करेंगे। बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं कि सर क्या मेरा youtube channel dead हो चुका है, तो सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। अगर आप वीडियो को एंड तक देख लेते हैं ना तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, क्योंकि यहाँ पे आप अपने dead channel को ज़िंदा कर सकते हैं या फिर आप डेड होने से बचा सकते हैं। जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। मेरा नाम कमाल फारूक है, technical farooq चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। नॉट फेक ओनली टेक। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर देंगे ताकि आपको इसी तरीके का वीडियो मिलती रहे हमेशा। और अभी तक आपने हमारे INSTAGRAM अकाउंट को फॉलो नहीं किया तो लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप मुझे फॉलो करके और हेलो हाय कह सकते हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं। तो यहाँ पे मैं चार ऐसे टॉपिक के बारे में बात करूँगा, आप अपने चैनल से कंपेयर कर लेंगे कि कहीं आपने ये गलती तो नहीं करी है। अगर की होगी तो लास्ट में उसका सॉल्यूशन में मैं बताऊंगा, और उसके बाद से आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे जो सबसे पहला टॉपिक है वो है रेगुलरिटी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने youtube channel बना लिया और youtube channel बनाने के साथ साथ आपके चैनल पर रेगुलर वीडियो अपलोड नहीं हो तो भी दिक्कत है। जी हाँ दोस्तों, जैसे मान के चलिए कि एक वीडियो आपने आज अपलोड किया, उसके बाद 10 दिन के बाद किया, एक महीने बाद किया, दो महीने बाद किया, तो इस कंडीशन में भी आपका channel dead हो सकता है। अगर आप इसे बचाना चाहते हैं तो सिंपल सा काम करना है कि रेगुलर आपको वीडियो शेड्यूल के साथ अपलोड करते रहना है। जितना ज़्यादा वीडियो अपलोड होगा उतना ज़्यादा यूट्यूब जो है आपके इंप्रेशन को, आपके वीडियो के इंप्रेशन को लोगों तक पहुंचाएगा और आपका चैनल ग्रो होगा। लेकिन आपने ये गलती काफ़ी समय से करती, करते आ रहे होंगे तो दिक्कत है, आपका चैनल ग्रो नहीं होगा, आपका चैनल ऑलरेडी डेड हो चुका होगा। दूसरा टॉपिक कि अगर आपने अपना चैनल बना लिया और अपने चैनल पे टॉपिक चेंज करते रहें, कभी कोई टॉपिक कभी कोई टॉपिक, जैसे मान के चलिए कि एग्जांपल मैं दे दूं कि कभी आपने व्लॉगिंग का वीडियो डाल दिया, उसके बाद से टेक का वीडियो डाल दिया, उसके बाद से मान के चलिए कि आपने, डी टी एस से रिलेटेड वीडियो डाल दिया, तो इस कंडीशन में भी आपका चैनल धीरे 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 डेड हो जाएगा और आपको पता नहीं चलेगा। अगर आप ये गलती करते हैं तो बिल्कुल भी ना करें। आपका एक नीच होना चाहिए, जिस टॉपिक से रिलेटेड आप वीडियो बना रहे हैं उसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो रेगुलर बनाते रहें। जैसा कि मैं बता रहा हूं आपको, जैसे टेक्निकल योगी सर, तो टेक्निकल योगी सर का वीडियो देखिए, उनका जो भी टॉपिक होता है उसी टॉपिक से रिलेटेड जो है वो वीडियो जो है वो कंटिन्यू बनाते रहते हैं। तो आपको भी वही काम करना है, ऐसा नहीं कि एक ही चैनल पे आप व्लॉगिंग भी करें, एक ही चैनल पे आप टाटा स्काई के बारे में बताएं और एक ही चैनल पे टेक के बारे में भी आप बताते रहें, यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में बताते रहें, तो भी आपका चैनल बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा और धीरे धीरे डेड हो जाएगा। तीसरा जो टॉपिक है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत बार ऐसा होता है कि आपके मोबाइल में सालों साल से एक ईमेल आईडी पड़ी हो और उसी ईमेल आईडी से आप यूट्यूब ओपन करते हैं, देखते हैं, उसके बाद से आपको मन आया कि आपको एक नया चैनल बनाना चाहिए, तो नया चैनल बनाने के लिए आप उसी ईमेल आईडी से एक नया चैनल बना लेते हैं। उसके बाद से लगातार मेहनत करना शुरू कर देते हैं। होता यह है कि आपके किसी भी वीडियो पे व्यूज़ नहीं आते, आपका चैनल वायरल नहीं होता, ग्रो नहीं होता और आप परेशान हो जाते हैं कि सर ये चैनल मेरा नया है, उसके बाद भी इस पे व्यूज़ नहीं आ रहा है, मैंने 100 वीडियो डाल दिया, 200 वीडियो डाल दिया, 300 वीडियो डाल दिया। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, बल्कि आपको क्या करना है कि आपको एक नया ईमेल आईडी बनाना है और नया चैनल बनाना है, फिर से वहाँ पे काम शुरू करना है, तब जा कर के आपका चैनल जो है एक्टिव मोड में रहेगा, नहीं तो धीरे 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 डेड हो जाएगा। चौथा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों चौथा क्या है कि जैसे मान के चलिए कि आप वीडियो बना रहे हैं और वीडियो बनाते बनाते आप सोचिए क्या कि 100 वीडियो मैंने बना दिया, उसके बाद से 100-150 वीडियो बनाया, उसके बाद से आप गैपिंग कर दिए कि अरे मेरी वीडियो जो है वो चल रही है, बहुत अच्छे खासे चल रही है। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि एक महीना मतलब कि गैप कर देते हैं, एक महीना बाद वीडियो डालेंगे, या कोई ना कोई ऐसा बहाना आपको मिल जाता है जिससे आप अपने चैनल को डीएक्टिवेट कर देते हैं। जैसे कि मान के चलिए कि एक महीने, दो महीने, तीन महीने जो है ना वीडियो आपने अपलोड नहीं किया, तो जाहिर सी बात है ना कि जब आपका वीडियो अपलोड नहीं होगा तो आपके व्यूअर जो है धीरे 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 कम हो जाएंगे, आपका इंप्रेशन, वीडियो का इंप्रेशन जो है यूट्यूब भेजना कम कर देगा और आपका channel dead हो जाएगा। जैसा कि मेरे साथ भी हुआ है, जब कोरोना चली थी ना, तो कोरोना काल में मैंने वीडियो बनाना बंद कर दिया था, मैं बहुत ज़्यादा डर गया था और मेरा जो ये सेटअप है ना वो घर से एक किलोमीटर की दूरी पे है और बहुत ज़्यादा लॉकडाउन लगा था, जिसके बाद से ना मैं अपने सेटअप पे नहीं आ पा रहा था और <coughs> घर पे जो है ना काफ़ी शोरगुल थी, तो शोरगुल के वजह से भी मैं काम नहीं कर पा रहा था। उसके बाद से मेरा जो ये चैनल है धीरे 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 डीएक्टिवेट हो गया, लेकिन फिर भी मैं इसे एक्टिवेट करने के लिए रेगुलर वीडियो डालता रहता हूँ। न जाने कब यूट्यूब को शर्म आए और मेरे इस चैनल को ग्रो कर दे। तो दोस्तों इस तरीके की गलती अगर आप करते हैं तो भूल करके भी आपको नहीं करना है, नहीं तो आपका channel dead हो जाएगा। और दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट्स करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर देंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.